दोस्तों gry 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो दोस्तों रिट में के जो एग्जाम होने वाले हैं फरवरी और जो जनवरी में जो एग्जाम होने वाले हैं RSMSSB CET के एग्ज़ाम, तो उस दोनों के लिए और CET twelfth पास के लिए भी ये most important art and culture के क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो चलो सेशन को स्टार्ट करते हैं राजस्थान गवर्नमेंट के सभी एग्जाम के लिए। तो चलो वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्वेश्चन आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड। तो चलो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं 51 से। 51 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। यहाँ पे जो युग्म सुमेलित नहीं है वो यहाँ पे आपको बताना है। तो देखिए ब्रज महोत्सव, ब्रज महोत्सव जो है कहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा कुछ करेक्शन, अच्छा अलवर, और हाँ देखिए यहाँ पे जो ब्रज महोत्सव है वो यहाँ पे अलवर ऑप्शन है, यहाँ से अलवर काट देना। और हाथी महोत्सव जो है यहाँ पे जयपुर है, और उसके बाद हम ऑप्शन को चेक करते हैं, जयपुर यहाँ से काट देते हैं और अलवर। अब चेक करते हैं देखिए क्वेश्चन, ब्रज महोत्सव कहाँ पे मनाया जाता है, ये कह रहा है और युग में सुमिलित नहीं है वो बताना है। तो देखिए पहले ही अपना आंसर हो गया, ब्रज महोत्सव अलवर में नहीं होता है, यहाँ पे जो ब्रज महोत्सव होता है वो होता है भरतपुर में। तो यहाँ पे अपना जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा यहाँ पे ए। और ग्रीष्म महोत्सव माउंट आबू में बिल्कुल राइट है, हाथी महोत्सव बिल्कुल राइट है, और थार महोत्सव बाड़मेर में बिल्कुल यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा पशु मेले और स्थान सही सुमिलित कीजिए। तो पशु मेला और यहाँ पे सही सुमिलित करना है, जैसे वीर तेजाजी पशु मेला, फिर ये करौली और ये तिलवाड़ा का। देखिए तो यहाँ पे 52 का क्या आंसर रहने वाला है, देखिए यहाँ पे वीर तेजाजी का जो पशु मेला परबतसर बिल्कुल यहाँ पे राइट है, और गोमती सागर पशु मेला झालावाड़ बिल्कुल राइट है, जसवंत पशु मेला करौली ये यहाँ पे रॉन्ग है, और मल्लीनाथ जी का जो पशु मेला तिलवाड़ा यहाँ पे राइट है। तो ध्यान रखें ये जो जसवंत पशु मेला है ये करौली में नहीं है, जसवंत पशु मेला जो है वो है भरतपुर में। कहाँ पे? भरतपुर में मनाया जाता है। तो सही आंसर क्या रहेगा यहाँ पे, सी। बणेश्वर का मेला कब भरता है? तो बणेश्वर का जो मेला है ये कब भरता है, तो ये भरता है माघ पूर्णिमा को। कब भरता है? माघ पूर्णिमा को। माघ पूर्णिमा को बणेश्वर का मेला भरता है। नेक्स्ट 54, 54 क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म मेला स्थान सुमिलित नहीं है। तो जो मेला और स्थान जो सुमिलित नहीं है वो बताना है। तो लालदास जी का मेला धौलीदूब बिल्कुल राइट है यहाँ पे, मार्त कुंडलिनी का मेला रासमी बिल्कुल यहाँ पे राइट है, परशुराम महादेव मेला रेवासा यहाँ पे गलत हो गया ये, और फिर यहाँ पे बादशाह मेला ब्यावर बिल्कुल राइट है। तो ध्यान रखें परशुराम महादेव मेला ये कहाँ पे भरा जाता है, रेवासा में नहीं, यहाँ पे इसकी जगह जो होगा पाली आंसर हो जाएगा अपना, मतलब आंसर तो राइट सी है, लेकिन परशुराम महादेव मेला कहाँ रेवासा में नहीं भरा जाता है, ये भरा जाता है पाली में।
और ये धोलू धूप है जो ये कहाँ पे, और ध्यान रखें अलवर, धोलू धूप कहाँ पे है? अलवर में। और ये रश्मि जो है चित्तौड़, ध्यान रखना ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे। Next question fifty five, fifty five number question क्या कह रहा है देखिए, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म है। यहाँ पे असुमेलित युग्म कौन सा है वो बताना है। तो चुंगी तीर्थ मेला जैसलमेर बिल्कुल राइट, कपिल मुनि का मेला बीकानेर बिल्कुल राइट है, राम रावण मेला जोधपुर यहाँ पे ये गलत हो गया क्योंकि असुमेलित है ये क्वेश्चन। राम रावण जो मेला है वो बड़ी सादड़ी चित्तौड़गढ़ में, कहाँ पे राम रावण मेला कहाँ पे? बड़ी सादड़ी, ध्यान रखना यहाँ पे बड़ी सादड़ी। और ये बड़ी सादड़ी कहाँ है? ध्यान रखना है चित्तौड़गढ़, तो वहाँ पे मेला भरा जाता है चित्तौड़गढ़। तो सही आंसर रहेगा अपना सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोटिया अम्बा मेला कब भरता है? गोटिया अम्बा मेला ये कब भरता है? तो ये जो मेला है कब भरा जाता है? तो ये ध्यान रखना चैत्र अमावस को, सही आंसर रहेगा यहाँ पे ए। राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा उर्स किसकी दरगाह भरता है? तो ये जो है उर्स जो है संत हमीनुद्दीन नागौरी, सही आंसर यहाँ पे सी। क्या रहेगा सही आंसर? हमीनुद्दीन नागौरी। ग्यारस रेवाड़ी का मेला, ग्यारस रेवाड़ी का जो मेला है ये कब भरता है? तो ये भरता है भाद्र शुक्ल, ध्यान रखें भाद्र शुक्ल एकादशी को, जो देव झूलनी जल झूलनी जो होती है कब होती है? भाद्रपद शुक्ल एकादशी को, ग्यारस को। तो सही आंसर यहाँ पे सी। इसमें एक पॉइंट ध्यान रखना है, देव झूलनी और एक जल झूलनी, ध्यान रखें वेरी इंपॉर्टेंट है झूलनी। और कार्तिक शुक्ल को, जिसे ये देव झूलनी था तो यहाँ पे ध्यान रखें देव उठनी, देव उठनी जो है एकादशी जो होती है कार्तिक शुक्ल एकादशी को। लटमार होली कहाँ की प्रसिद्ध है? तो लटमार होली जो है कहाँ की प्रसिद्ध है? बाड़मेर, ब्यावर, करौली या धौलपुर। तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा सी, करौली। करौली में लटमार होली प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे एक और मैं आपको यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ, कपड़े फाड़ होली, ध्यान रखें ये क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है। कपड़े फाड़, जो कपड़े फाड़ जो होली होती है, होली होली, तो ये कहाँ की? ये है पुष्कर। क्या ध्यान रखना है यहाँ पे आपको? पुष्कर, ठीक है यहाँ पे। और कंकड़ मार ये जैसल की होती है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे डोल, यहाँ पे एक जो पत्थर मार होली है, पत्थर मार होली कहाँ पे? बाड़मेर, ध्यान रखें ये वेरी इंपॉर्टेंट पत्थर मार होली कई बार एग्जाम में पूछा गया है, कई बार।
और कोड़ेमार होली जो होती है भीलमाल के विनायक की होती है, तो ध्यान रखना वो भी। लेकिन मेरे तरफ से यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, एक तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पे बाड़मेर पत्थरमार होली और कपड़े फाड़ होली कहाँ पे पुष्कर, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखें। और सही आंसर रहेगा इसका सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फूलडोल मेला कब बढ़ता है? तो फूलडोल मेला है ये बढ़ता है कब बताइए, यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको इसका सही आंसर क्या रहेगा, चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से पंचमी तक। तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा ए। जोधपुर में धींगा गंवर बेतमार मेले का आयोजन कब होता है? तो ये जो आयोजन है ये होता है हमेशा वैशाख कृष्ण की तृतीया को। सही आंसर रहेगा यहाँ पे बी, ठीक है। और वैशाख शुक्ल तृतीया को, वैशाख शुक्ल तृतीया को क्या होती है? आखातीज। ये क्या है यहाँ पे ध्यान रखें, आखातीज, क्योंकि मेले का और यहाँ कुछ भी क्वेश्चन कहीं से भी। और चैत्र शुक्ल तृतीया को क्या होता है? गणगौर। ये लो, मैंने यहाँ पे दो आपको मैं महत्वपूर्ण पॉइंट बता दिया। एक और बनता अपना, देखो सावन शुक्ल तृतीया, सावन शुक्ल तृतीया को यहाँ पे छोटी तीज, कौन सी तीज? एक तो आपको ध्यान रखना है छोटी तीज के बारे में, और एक हरियाली तीज, हरियाली तीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सुमिलित कीजिए। यहाँ पे सुमिलित करना है आपको मेला और तिथि। तो के बाण गंगा मेला, गणगौर मेला, कल्पवृक्ष मेला, सीताबाड़ी का मेला, ये कब तिथि को, कौन सी तिथि को होता है, तो आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ मैं बता देता हूँ आपको, सबसे पहला बाण गंगा मेला, तो बाण गंगा मेला ये होता है वैशाख पूर्णिमा को, और गणगौर मेला जो होता है वो होता है यहाँ चैत्र शुक्ल तृतीया को। कल्पवृक्ष मेला जो है, और कल्पवृक्ष मेला जो है सावन अमावस को, और सीताबाड़ी का मेला जेठ अमावस को। तो यहाँ पे सही आंसर आएगा वन टू थ्री फोर, तो सही आंसर आएगा यहाँ पे सी। वैशाख शुक्ल तृतीया और सावन कृष्ण पंचमी को कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं? तो यहाँ पे जो त्यौहार मनाए जाते हैं, यहाँ पे त्यौहार मनाया जाता है वैशाख शुक्ल तृतीया को तो मनाई जाती है आखातीज, और नाग पंचमी कृष्ण पंचमी को यहाँ पे नाग पंचमी मनाई जाती है। तो सही आंसर आएगा यहाँ पे बी। राजस्थान में विभिन्न समय पर निम्नलिखित त्यौहार मनाए जाते हैं। तो यहाँ पे कैलेंडर वर्ष के अनुसार आपको तिथि क्रम के अनुसार आपको बताना है। तो सबसे पहले हमेशा ध्यान रखना अक्षय तृतीया आती है, तो यहाँ पे देख सकते हैं बी, तो बी यहाँ पे भी है, सब में है। फिर नेक्स्ट, फिर आता है यहाँ पे जन्माष्टमी, अक्षय तृतीया के जस्ट बाद में जन्माष्टमी, तो सही रहेगा सी, तो बी सी यहाँ पे है, बी सी यहाँ पे भी है। तो फिर देखिए फिर आता है यहाँ पे नेक्स्ट जो है बस बारस, तो फिर आएगा डी, बी सी डी, तो सही आंसर क्या रहेगा फिर ए आंसर राइट।
निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार चैत्र के महीने में नहीं आता है? तो चैत्र के महीने में जो नहीं आता है वो बताना। चैत्र के महीने में हमेशा गुडला आता है, शीतला मात, शीतला अष्टमी, रामनवमी आती है, लेकिन रक्षाबंधन नहीं आता है। सही आंसर डी। बताइए निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म कौन सा है? यहाँ पे असुमेलित युग्म बताना है। तो यहाँ पे नागपंचमी, हल षष्ठी और कामिका एकादशी और यहाँ पे बस बारस। तो यहाँ पे आपको असम्मिलित युग्म बताना है। तो देखिए हल छठी जो है भाद्र शुक्ल छठी को नहीं होता है, ये भाद्र कृष्ण षष्ठी को होता है। ये कब होता है? भाद्र कृष्ण षष्ठी को। तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा असम्मिलित में बी। आश्विन पूर्णिमा को कौन सा त्योहार मनाया जाता है? तो आश्विन पूर्णिमा को कौन सा त्योहार मनाया जाता है? तो यहाँ पे त्योहार जो मनाया जाता है वो कौन सा त्योहार मनाया जाता है? तो देखिए यहाँ पे आषाढ़ पूर्णिमा को तो हमेशा आषाढ़ जो पूर्णिमा होती है, आषाढ़ पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा मनाई जाती है। ये यहाँ पे सही आंसर क्या होगा देखते हैं। आषाढ़ पूर्णिमा यहाँ पे ध्यान रखना आपको एक तो, और यहाँ पे शरद पूर्णिमा के दिन राम पूर्णिमा, शरद पूर्णिमा या फिर हम कह सकते हैं राम पूर्णिमा, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। फिर आता नेक्स्ट रक्षाबंधन, ये सावन पूर्णिमा को, सावन पूर्णिमा को रक्षाबंधन। और यहाँ पे जो अपना सही आंसर जो बचा फिर रास पूर्णिमा जो है आश्विन पूर्णिमा को त्योहार मनाया जाता है, सही आंसर डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, नीचे दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पे सही उत्तर का चयन करते हैं। देखिए सबसे पहला, मौनी अमावस का त्योहार माघ अमावस को मनाया जाता है, तो बिल्कुल राइट है यहाँ पे ये। गोगा नवमी का त्योहार बावन कृष्ण नवमी को मनाया जाता है, यहाँ पे गलत। तो यहाँ पे जो है बावन नहीं होगा, यहाँ पे सावन होगा, यहाँ पे सावन है, ध्यान रखें यहाँ पे सावन कृष्ण नवमी को मनाया जाता है। तो यहाँ पे वैसे ही ये गलती है अपना क्वेश्चन यहाँ पे, तो यहाँ पे बी तो होगा ही नहीं, क्योंकि ये जो है सावन कृष्ण नवमी को नहीं मनाया जाता है, ये भाद्र, ध्यान रखें भाद्रपद कृष्ण नवमी को गोगा नवमी मनाई जाती है। और सुगंध दशमी जैन धर्म का प्रमुख त्योहार है, बिल्कुल राइट है यहाँ पे, तो सही आंसर आएगा ए एंड सी। तो यहाँ पे सही आंसर आएगा अपना ए एंड सी, यहाँ पे जी नहीं होगा, हटा दीजिए यहाँ पे सी, तो सही आंसर आएगा यहाँ पे सी नंबर। चलते हैं सिक्सटी नाइन, बीकानेर स्थापना दिवस मनाया जाता है, तो बीकानेर स्थापना दिवस मनाया जाता है अक्षय तृतीया को, सही आंसर रहेगा ए। और नव वर्ष कब मनाया जाता है बताइए? वो मनाया जाता है चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को। तो यहाँ पे नव वर्ष, नव वर्ष के बारे में ध्यान रखें, क्वेश्चन कब आ सकता है ये भी। और तेजादशमी कब मनाई जाती है बताइए? इन चारों में से तेजादशमी मनाई जाती है, यहाँ पे ध्यान रखें तेजादशमी भाद्रपद शुक्ल दशमी को तेजा दशमी मनाई जाती है।
नेक्स्ट सेवेंटी नंबर, निम्नलिखित में से असम्मिलित युग्म कौन सा है वो बताना है यहाँ पे। असम्मिलित युग्म कौन सा है? देखो दुलड़ी चैत्र कृष्ण प्रतिपदा बिल्कुल राइट है। पीपल पूर्णिमा को वैशाख पूर्णिमा, यहाँ पे ये गलत है। पीपल पूर्णिमा जेठ पूर्णिमा के दिन, ध्यान रखें पीपल पूर्णिमा कब, ये जो जेठ पूर्णिमा जो होती है उस दिन मनाई जाती है, तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा यहाँ पे बी। सेवेंटी वन, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी को मनाने वाला त्यौहार कौन सा है? तो कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष अष्टमी को मनाए जाने वाला त्यौहार है वो है गोपाष्टमी। कौन सा है? गोपाष्टमी, सही आंसर ए। निम्नलिखित में से असम्मिलित युग्म, यहाँ पे असम्मिलित युग्म बताना है, तो देखिए यहाँ पे असम्मिलित युग्म कौन सा होगा यहाँ पे, तो देखते हैं। तो जन्माष्टमी भाद्रपद बिल्कुल राइट, उपछठ भादवा में बिल्कुल राइट है, और ऋषि पंचमी आश्विन ये यहाँ पे गलत है, तो सही आंसर आएगा सी। तो और ये जो है ऋषि पंचमी जो है भाद्र शुक्ल पंचमी को मनाया जाता है। ये कब मनाया जाता है? ऋषि पंचमी भाद्रपद शुक्ल पंचमी को। नेक्स्ट, वसंत पंचमी मनाई जाती है, तो बसंत पंचमी कब मनाई जाती है? बसंत पंचमी जो मनाई जाती है माघ शुक्ल पंचमी को मनाई जाती है, तो सही आंसर रहेगा यहाँ पे सी। और बताइए ऋषि पंचमी कब मनाई जाती है? वो मनाई जाती है भाद्र शुक्ल पंचमी को। अभी जस्ट पीछे क्वेश्चन आया, तो यहाँ पे ध्यान रखना है ऋषि पंचमी। नेक्स्ट सेवेंटी फोर, कौन सा कथन हिंदू त्योहारों के बारे में सही है? तो यहाँ पे हिंदू त्योहारों के बारे में जो सही है वो बताना है। तो गणेश चतुर्थी भाद्र शुक्ल चतुर्थ को बिल्कुल राइट है। निर्जला एकादशी, निर्जला एकादशी जो मनाई जाती है जेठ शुक्ल एकादशी को बिल्कुल राइट है। नव संवत्सर ये चैत्र कृष्ण प्रतिपदा, तो यहाँ पे ये गलत है, चैत्र नहीं होगा, ये होगा चैत्र में शुक्ल, कृष्ण नहीं होगा, यहाँ पे शुक्ल होगा। और करवा चौथ कब मनाई जाती है? सावन शुक्ल चतुर्थी को, नहीं बिल्कुल यहाँ पे गलत है, ये होती है कार्तिक कृष्ण, ध्यान रखना है कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को मनाई जाती है, तो सही आंसर आएगा फर्स्ट और सेकंड, सही आंसर ए। अल्लाह जिलाई बाई का जन्म राजस्थान के किस जिले में हुआ? तो ये हुआ था राजस्थान के जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, पाली। तो सही आंसर आएगा सी, बीकानेर में हुआ। तो सही आंसर क्या रहेगा? सी आंसर इसका राइट है। तो दोस्तों आज की क्लास हम यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों यदि ये क्लास आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.